कैसे हो दोस्तों, आज किस वीडियों में आपको बताऊंगा, कि कैसे हमारे एक भाई की, एक सस्क्राइबर की 25 साल पुरानी जो नाभी की समस्या है, वो बिलकुल ठीक हो चुकी है, उनके पेट की जो समस्या है, जो दिकत थी जो बमारी थी वो ठीक हो गई है किस से ठीक होई है मैं आपको जे भी बताऊंगा उसके वाद मैं आपको बताऊंगा कि हमारे पेट में जो गैस फस्त जाती है जिसे हम क्रैप्ट गैस बोलते हैं बहुत सारे लोग इस गैस से परिशान होते हैं और वो गैस उतके अंदर घूमती रहती है तो इसको कैसे बाहर निकालना है एक शोटे से ट्रिक से और वीडियो के लास्ट में बताऊंगा एक घर बनाने वाला चूर जो हमारी गैस एसर तिजाव ना भी कॉडिये के लिए बह कोमेंट देہकर सुनकर पढ़कर मेरा तो मन खुश हो गया कुंकि एत्स यह रहे वाली बात है मेने न सी से मेरी 25 साल से हिली हुई नाभी ठीक हो गई 25 साल की जो नाभी थी वो ठीक हो गई आपका जितना थैंक्स करूं कम है मैंने बहुत डोक्टरों को दिखाया था ठक गया था आप मेरे लिए फरिष्टे से कम नहीं हो गौड में अलाइव यू आलवेज हैपी थैंक्स तो दोस् समस्या थी वो ठीक होगे अब जिनको नाभी की समस्या होगी उनको दिक्कत कौन कौन सी आएगी सबसे पहले जो दिक्कत आएगी वो जो भी हमारा खाना होगा जो भी हम जहां पर खाएंगे बाई वो पचेगा ही नहीं वो नीचे नहीं जाएगा जहीं पर सर्ता रहेगा स गैस एसर तिजाब सबसे बड़ी जो दिक्कत नाभी वालों को आती है गैस बनेगी एसर बनेगा तिजाब बनेगा और यह उपर को चड़ता जाएगा कभी शाती में दर्द होगा कभी हमारे जितने जुएंस हैं वहां पर पेन होगी शाती में जलन गले में गुटन सिर में दर्द चक्कराना बहुत कुछ होता है खाना पीना पचेगा नहीं हमारा जितना वजन है वो कम होना शुरू हो जाएगा नाभी वालों को और बहुत से दिक्कत आती है तो हमारे जो खेम राजी हैं इनकी पच्ची साल की समस्या दूर हो गई है दोस्तों इनोंने क्या किया है हमने जो देहीं वाला नुस्का बताया है सौफ का पानी बताया है कतीरा गून सकर का पानी बताया है जे दिन में चार चीजें चार अलग अलग समय पर लेनी है अगर आपकी भी पुरानी समस्या है और आप इसे ठीक करना चाहते हो आप जगा जगा पर जाकर डॉक्टरों क पम नहीं होते, बहुत ज़ादा होते हैं. जिनको यह दिक्कत आती है. तो देहिवाला नुश्का क्या है? कैसे लेना है? और सौफ का जो पानी है, वो कैसे लेना है? कब लेना है? हमारे चैनल के उपर सभी वीडियो है. आप जो popular वीडियो है वो जाकर जरूर देखें नहीं तो जितनी वी जे important वीडियो है इनके link में description में डाल दूँगा आप जाकर जरूर देखना जोस्तों जिस तरह से हमारे इस भाई की ना भी ठीक हो गई है आपकी भी ठीक हो सकती है अगर आप हमने जितनी चीजे बताई हैं उनको लगातार लोगें क्योंके जितनी देशी चीजे होती हैं उनको हमारे सरीर में लगने के लिए समय लगता है जैसे यलूपैटक मेडिसन ह होती है वो मिंटों में असर करती है पर जो घ्रेलünü नुसके होते हैं उन्हें लगने में समय लगता है कई बार क्या होता है कि 10 दिन 15 दिन एक महीना दो महीने शे महीने इतना समय लग जाता है और depend करता है कि आपका जो lifestyle है वो कैसा है दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ जो हमारे पेट में trapped gas होती है जो gas यहाँ पर stomach में बनती है और अंदर ही अंदर गूमती जाती है उनको सिर्फ एक mint में कैसे नकालना है आपने कुछ भी नहीं करना आपको शोटा सा ट्रिक बताऊंगा और जितनी gas पेट के अंदर जहां पर गूम रही है नसों में और वही gas हमारी नाभी और कौडी को भी हिला देती है हमें upset रखती है हमारा जो दमाग है वो चकराता रहता है इसी gas के कान उसको सिर्फ एक मिन्ट में कैसे निकालना है चलिए मैं आपको बताता हूँ दोस्तों जो ट्रैप्ड गैस होती है वो हमारे स्टमक में ऐसे घूमती रहती है और हमें बहुत ज़्यादा upset करती है तो इसे निकालना बहुत जरूरी होता है इसको निकालने के और बहुत सारे तरीके हैं जैसे के खाना खाने के बाद सेर करना थोड़ा जोगासन करना हमारे हाथों पर यह जहां पर point होते है उनको दबाना ऐसे ट्रैप्ड गैस निकल जाती है तो आज जो मैं आपको तरीका बताऊंगा तो आपने क्या करना है कि इस तरह से आपने लेट जाना है ठीक है ऐसे ही लेट ना है जैसे हम लेटे हैं इसके बाद क्या करना है कि आपने यहां पर हाथ रखना है जहां पर हमारा स्टमक होता है ठीक है ऐसे आपने बोलना नहीं है आप सिर्फ इस वीडियो में देखकर समझ सकते हो वो करना जब है, जैसे हमने बताया है वैसे ही करना है देखें जरा ध्यान से देखिए यहां से ऐसे पकड़ना है स्टमक को, स्टमक हमारा कितना होता है? इतना होता है, ठीक है? और इसे ऐसे रखकर आपने ऐसे दबागा है दोस्तो तीन से चार बार ऐसे दबाओगे तो जो हमारी पेड़ी के अंदर गैस गूम रही है ट्रैप्ड गैस है वो उसी समय बाहर निकल जाएगी जो के बाहर नहीं निकल दी इसलिए हम बहुत ज़्यादा अपसट रहते हैं हमारा जितना पेड है वो भी अपसट रहता है गैस उपर को जाती है तो हम ज़्यादा अपसट होते हैं हमारा खाना पीना पच्टा नहीं है जो सबसे बड़ी दिक्कत है तो ट्रैप्ड गैस को निकालने का असान तरीका चार से पांच बार हमने ऐसे करना है अब जहां पर मैं आपको एक बात बताता हूँ अगर आपके ऐसे जो गैस है वो नहीं निकली तीन से चार बार जा चार से पांच बार करने से गैस नहीं पास होई तो आपने एक चूर में खाना है तो आपने क्या करना है 8-10 दिन जिमें आपको एक चूर्न बताऊंगा सारी चीजे बताऊंगा चूर्न को कैसे बनाना है कैसे लेना है 8-10 दिन आप इस चूर्न को ले लो उसके बाद अगर जब भी आप ऐसे ट्रिक इस्तमाल करोगे तो आपकी gas उसी समय पास हो जाएगी अभी अगर आपके gas नहीं निकर रहे तो आपके पेड में बहुत ज़्यादा दिक्कत है इसकी वयाँ से ये ठीक काम नहीं कर रहा है अगर आपके ये ठीक काम कर रहा है जब भी आपके जो trapped gas अंदर हो जाती है फस जाती है gas तो उसी समय आप इस तरह से लेट कर अपनी gas को बाहर निकाल सकते हो तो दोस्तों जे जो चूर नहीं हम घर पर मना सकते हैं सबसे पहले हमने क्या लेना है थोड़ा सा हमने जीरा लेना है जे जो चूर नहीं हमने 8-10 दिन ही लेना है 8-10 दिन के अंदर अंदर आपका जो पेट है बिल्कुल दुरस्त हो जाएगा बिल्कुल नर्म हो जाएगा थोड़ा सा आप जीरा लेलो थोड़े से पीस आप लॉंक के लेलो आप दाल चीनी इसमें डाल सकते हो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है इससे हमारे जितनी भी पेट की समस्या है वो ठीक होगी थोड़ी से हमने सौफ लेनी है थोड़ी से काली मिर्च काला नमक और 4-5 पीस शोटी लाची के लेने हैं इन सारी चीजों को मला करा दोस्तों आपने चूर्न मना लेना है यही चूर्न आपने खाना खाने के बाद लेना है 8-10 दिन ले लो उसके बाद जे ट्रिक काम करेगी जो मैंने अभी बताई है और आपका पेट बिल्कुल दरस्त हो जागा जितनी बंदर गैस फस रही है आपको भूख नहीं लगती दोस्तो दाल चीनी जो है जे खाने से हमें भूख भी लगेगी हमारी भूख बढ़ेगी ठीक है आपका वजन भी बढ़ेगा नीचे नहीं जाएगा तो जे चूर्न बहुत यह अच्छा है इस चूर्न को आपने मिक्स करना है इसका चूर्न बनाना है खाना खाने के बाद आदा आदा चमच आप लीजिए दिन में दो समय ले सकते हैं जा तो आप सुबा जा शाम ले लो जा दोपहर को जा शाम को ले लो ठीक है आठ से दस दिन इसका सेवन करना है इस चूर्न को बनाकर आप किसी भी काज की शीशी में रख लो गर पर किसी को भी ट्रैप्ट गैस होती है तो आप उनको दे सकते हो आठ से दस दिन आप इसका अराम से सेवन कर सकते हो तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट जरूर करना और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब भी करना